तो hey guys welcome back to another episode of cricket 22 my career mode, जहां पे अपना लास्ट टाइम मैच रुका था, लेस्टरशायर के सामने मैच था and we are playing as Hampshire, English county में तुम लोग को पता ही है। और इतनी Overcast कंडीशन में बॉलिंग कर रहे हैं अपन, शुरू करने वाले थे लास्ट एपिसोड के एंड में, तुम देखा था कितना अंधेरा था, वही जारी है भाई, खतरनाक मजा आने वाला है। हमने सेंचुरी बनाई थी और सेवेंटी बॉल्स, अगर लास्ट एपिसोड अभी तक नहीं देखा तो फिफ्टियथ एपिसोड स्पेशल सेंचुरी या स्पेशल इनिंग्स थी, जाके देख सकते हो भाई। आउट Swing पे विकेट ले ले यार, चौका मार दिया, ठीक है। तो आज देखते हैं क्या होता है आज के एपिसोड में, मजा तो बहुत आने वाला है यार। भाई इन स्विंगर डाली, उस पर रूम बना के ड्राइव पे चौका। तो as always guys three thousand likes का गोल है, बारह सौ पंद्रह सौ भी नहीं हो रहे हैं सही से, लेकिन कोई ना यार, please make sure to drop like and subscribe भी कर दो बेल आइकन के साथ। Instagram पे फॉलो कर लो, डिस्क्रिप्शन में सेकंड लाइन पे लिंक है, और तीन सौ कमेंट का गोल भी रहता है। तो वीडियो को जो बेस्ट पार्ट लगे पूरे परफॉर्मेंस को आउट ऑफ सेवन रेट कर देना, catch of the day, wicket of the day, shot of the day, rate comment कर सकते हो, रेट भी करना ही है साथ में। चलो ठीक है। एज और भाई टेस्ट मैच की विकेट मिली कि नहीं आते ही खतरनाक। और बाय the way difficulty अपनी वही है टेस्ट मैच की, अगर तुम लोग को याद हो तो हम जिस पे टेस्ट मैच खेलते हैं seventy thirty hundred fifty which is more than legend A I. और बाकी batting very close to hardest, fielding hardest है, और फिजिक्स मोर देन हार्डेस्ट है, बाकी अंपायरिंग तो डिफॉल्ट है ही। भाई साहब क्या बेहतरीन प्ले हो भाई, पर क्या विकेट थी यार ये, dream for a fast bowler. बोला था इंग्लैंड काउंटी में बहुत मजा आने वाला है बॉलिंग वोलिंग में। लास्ट दो तीन मैच से मैं अपनी स्ट्रैटेजी से थोड़ा अलग, पता नहीं कुछ नया नया ट्राई कर रहा था, बहुत गलती थी मेरी। चल भाई बाय। ये देखो भाई प्रॉपर आउट Swing की सीम प्रेजेंटेशन और प्रॉपर गुड लाइन पे पड़ी, फिफ्थ स्टंप पे पड़ी होगी, फोर्थ पे आई गेस, और सिक्स्थ तक Swing हुई। मतलब हिंट ऑफ Swing तो नहीं, ऐसा थोड़ा मतलब ठीक ठाक Swing थी, बहुत ज्यादा भी नहीं बहुत कम भी नहीं, इतनी जरूरत थी आज निकलवाने के लिए। और बहुत बढ़िया विकेट भाई, मजा आ गया यार। विकेट ऑफ द डे पहले ही मिल गई क्या? अरे भाई क्या Swing हुई है, हेलो आउट करो, क्या हुआ ये भाई? भाई साहब इतना अंधेरा, लाल बॉल, इतनी ज्यादा Swing, इतनी पेस भाई, बुमराह का एक्शन, स्टार्क की पेस, और बॉल डाली एंडरसन जैसी। भाई साहब क्या Swing हुई है ये, कितनी ज्यादा। और ये क्या हगार मचाया कीपर तुमने, मेरे को लगा भाई इसका चौका चला गया, भाई इतनी Swing हुई इसको पता ही नहीं चला। वेरी नाइस, आउट कर देते। ये कौन है सस्ता शुभमन गिल है, मतलब ये ठीक है। अबे ये नहीं हुई इतनी Swing है, आउट Swing हुई तो इन Swing भी करवा देते इतनी प्लीज ब्रो। ओ भाई सीम भी हुई है तो ड्राइव करता ना वो एकदम फ्लैशी ड्राइव नहीं भाई क्या है, इन स्विंगर गुड लेंथ को रूम बना के ड्राइव करके चौका मार रहा है on the right front foot पे। What is this edge where? अरे नाइस लीव ब्रो। पहला स्पेल चार ओवर एक मेडन सोलह रन एक विकेट, ठीक है। चार की इकोनॉमी अपने लिए ज्यादा है वैसे अपने हिसाब से देखा जाए तो। पहली बॉल डालते हैं अभी मस्त एकदम अंधेरे में ही बॉलिंग, मजेदार होलिंग, आउट हो भाई, एक विकेट हर स्पेल में निकाल लें, परफेक्ट। पांच स्पेल डलवा दूंगा मैं।
कट कर दो यार, छोड़ो यार, ना ना कट करो। अबे यार सीम अंदर भी हो जा गुरु। हाँ सही है भाई, वैसे ही कुछ ना होता तो चौका खा लो। हैं एकरमैन ने चौकर मैन मार दिया। कैच, ओ भाई एज लग के गली पे विकेट मिली है। भाई साहब मैंने अप कर रखा है तो वो शॉर्ट पॉइंट टाइप का फील्डर हो गया है। बस मैं रखता है इसके लिए भाई, क्योंकि मैं पॉइंट नहीं रखता। और क्या लो कैच था भाई, कैच ऑफ द डे भी मिल गया। पहली wicket wicket of the day, दूसरी विकेट भी विकेट ऑफ द डे शायद तुम्हारी हो सकती है, लेकिन कैच ऑफ द डे तो है ही है। ये देखो फिर से प्रॉपर आउट Swing की सीम रिप्रेजेंटेशन। अभी ये देखो बहुत बढ़िया एज लगी परफेक्ट डिफेंस पे। और कैच भाई, कैच की तारीफ होगी, मतलब कैच की तारीफ होगी कि क्या, बहुत अच्छा कैच, बहुत अच्छा कैच भाई, नाइस। लीव क्यों करता भाई, ट्राई मारना, अभी विकेट गिरी है बट तब भी ट्राई मार दो रोचे भाई। नो बॉल डालने की परंपरा मैंने पूरी की है इस ओवर में, दो नो बॉल डाल चुका हूं मैं तीन बॉल में, सही है। अरे इनसाइड एज का चौका नसीब लेके खेला कर ब्रो। कितने महीनों बाद दी बॉलिंग भाई, हमने पिछली में आठ बॉल का ओवर डाला, सेवन पॉइंट टू ओवर डाली है। देख रहे हो? नहीं नहीं तुम देख रहे हो यार, टू एट्टी वन पे पाँच है भाई, इतना तेज यार, करियर खत्म। मुल्डर का भाई चद्दर, शेख का भाई एलिस है सामने भाई। विकटें ले लो भाई प्लेज, इस ओवर में विकटें चाहिए, एक विकटें। दो स्पेल में दो विकेट ली है वैसे अभी तक, पता है मैंने। <laughs> तो क्या मेरी भविष्यवाणी स्टार्टिंग वाली कतई सही ना हो रही भाई, बच गया ओके। अरे यॉर्कर पे फुल टॉस पैज लगती है, ठीक है यार। अबे यार क्या बीट हो रहा है मेरे भाई। हाँ लीव कर ले भाई, तू पुल करना, छक्का मार, कैच। अरे कर ले, कुछ कुछ बात करते हैं, या एलबी दे दो या बैट पैट दे दो, कुछ तो दे दो, नहीं दे दो ठीक है, नॉट आउट. हाँ चौका भी खाना जरूरी है भाई, रन भी तो देने हैं, हैं? आउट। अबे ये तो स्टंप में जा रही थी अंधी गेम, ये स्टंप में नहीं जा रही थी क्या? अरे रिप्ले नहीं भाई मेरे, रिप्ले नहीं, बिग आई, बड़ी आंख ब्रो, बड़ी आंख में देख लेते हैं। सॉरी अगला दिन शुरू हो गया I guess, और सीधा बल्लेबाजी टू वन थ्री सिक्स। अबे यार छत छोड़ो यार, क्या चल रहा है। ट्वेंटी नाइन पे तीन है भाई, क्या बनाया ये लोग ने। मैंने दो विकेट ली, बहुत बेहतरीन विकेट लेने का सिलसिला मैंने शुरू करा था। एलिस भैया ने वन फोर्टी, अरे यार क्या ही है भाई, क्यों ट्रेल बाय सेवनटीन रन। ओ भाई साहब इनने लीड ले ली थी, अपना करियर लीड आने वाला है। मतलब मैं सोच रहा हूँ, देखो तुम लोग क्या बोल रहे हैं, Career Mode थोड़ा ऐसे रेपिटेटिव हो जा रहा है, ठीक है ये मैचेस, लेकिन यार वो ही रहेगा ना, मतलब ये काउंटी का नहीं बोल रहे तुम लोग।
तो अपने कुछ चैलेंजेस रखते हैं हर एपिसोड में। क्या हो, जैसे आज मैं सोच रहा हूँ लॉफ्ट ओनली चैलेंज करते हैं। पहला ही मैंने लॉफ्ट ही किया था, क्या हो पाएगा कुछ? ट्राई करें, सारी बॉल लॉफ्ट करनी है मेरे को, चाहे फिर आउट हो जाऊँ। क्या भाई सच समझे थे क्या तुम लोग? मैं मजाक कर रहा था। ऐसे कोई चैलेंजेस का आइडिया हो तो तुम बताओ जरा, मैं ऐसे बोल रहा था, ऐसा कुछ कर सकते हैं क्या? क्योंकि मुझे तो कुछ रिपीटेटिव नहीं लग रहा, मुझे मज़ा तो आ रहा है, बाकी थोड़े बहुत लोग बोल रहे थे यार, तो बताओ यार तुम लोग ही सजेशंस दो क्या कर सकते हैं। क्योंकि काउंटी स्किप करना है तो भाई सिलेक्शन के टाइम तुमने सबने क्यों बोला था कि हाँ कर लो कर लो ज्वाइन, मजा आएगा खेलने में, काउंटी में बहुत मजा आने वाला है, लीव कर भाई, ज़्यादा हीरो मत बन। क्योंकि काउंटी हो कुछ भी हो भाई, रेपिटेटिव क्या ही है इसमें, बस बॉलिंग करनी है, अपनी परफॉर्मेंस करनी है, विकेटें लेनी है, बैटिंग करनी है, रन मारना है। और उसमें हाँ वो है या अब इसका ये इतना टट्टी है कि सारे रन मेरे को ही बनाने पड़ते हैं, वो बाकी सारे लेट जाते हैं, बट तो भी कोई नहीं यार, मज़ेदार तो है। बाकी तुम लोग सजेशंस दो यार। भाई क्या मस्त ड्राइव थी यार, कुछ चैलेंजेस का कर सकते हैं यार, लॉफ्ट ओनली चैलेंज, पता नहीं इसमें शायद तुमको मजा आएगा कि नहीं, बताओ। ऐसे बहुत सारे चैलेंज हो सकते हैं कि नो सिंगल्स या दो द-, दो रन चैलेंज, मतलब कुछ भी कर सकते हैं कि डबल्स भागना सिंगल नहीं भागना, ऐसा करके। इतनी अंदर करियर बंदर बस बच गया मतलब, या ओनली बाउंड्रीज चैलेंज, वो भी कर सकते हैं, रन एक भी नहीं भागना है, या hundred balls hundred run challenge, अगर सेंचुरी बन रही हो तो मतलब ऐसा। ओ भाई नाइस डिफेंस, टाइमिंग हगार मच रहा है भाई आज। नाइस लीव यार, अच्छी बॉलिंग है तो रिस्पेक्ट।
Yes.
मैं हाँ ये पकड़ लेता ना ब्रो, चप्पल उतार ली थी मैंने, ठीक है, चौका मार दिया, अबे चला जा। हाँ भाई यार जल्दी सिंगल ले कुछ भी करके, और वाह क्या स्कोर पे आउट हुआ है भाई, बहुत बढ़िया, जी जी हो गया भाई तुम्हारे साथ। नाइन ऑफ इलेवन में चुपचाप जल्दी सिंगल ले रहा था ये स्कोर से हटने के लिए, हट बे। अच्छा बॉलिंग वॉलिंग करनी है, मेरे को लगा सीधा हारोगे तुम तो जीत, जीतने का चांस भी है क्या? 107 रन में 9 विकेट चाहिए भाई, क्यों दे रहे हो मेरे को बॉलिंग है? 9 विकेट तो ले नहीं सकता मैं। चलो ठीक है देखते हैं यार, पहली बॉल डालते हैं, अब क्या बोलूँ यार, ले ले भाई, क्या पता बॉलिंग एपिसोड हो जाए, 5 विकेट निकाल ले, जीत गए तो मजेदार है। मतलब ऐसे मतलब कैसे सोच भी कह सकता है गुरु तू, बढ़िया डिफेंस है। और बाय the way day 3 बस खत्म होने वाला है, डे 4 शुरू होने वाला है भाई, कुछ हो सकता है क्या? पिच बहुत एकदम मतलब टट्टी सी हो गई लग रहा है। नाइस लीव, अबे करना ड्राइव, अब तक खत्म करो मैच। अरे भाई मस्त Swing तो अच्छी हो रही है। अरे यार भाई बोल्ड हो जाता, मजा ही आ जाता है यार, पहला ओवर ब्रिलियंट। अरे भाई मस्त Swing, और मैंने सब फील्डर एकदम पास ले लिए, एकदम अटैकिंग फील्ड। अब देखा जाएगा क्या पता बॉलिंग स्पेल से ज्यादा, क्योंकि मैंने बनाया प्रेशर पहले ओवर में और दूसरी साइड से विकेट ली गई है। अब अल्वरेज भैया तुम आउट हो जाओ तो मजा आ जाए, रोचे को तो देखते हम, मतलब देख लेंगे। और नाइस ड्राइव, बट ये प्लेयर है, सब पास कर लिए मैंने एकदम। एज, और ये कहाँ से गई है?
अरे यार अंधी का कीपर भाई, क्या नूब है यार। ये फर्स्ट स्लिप थी क्या? नहीं यार ये कीपर कर सकता था, वो भी खसक गया था इधर, और हैकूर है इसमें तो वैसे भी। भाई नया दिन शुरू और अंधेरा है, बारिश भी पड़ रही है। ओ भाई क्या हो सकता है कि कुछ भाई 103 रन में मेरे को टारगेट रखना, मैं एटलीस्ट 4 विकेट निकालूं तो कुछ चांस है। नाइस यार, पहली बॉल पे लगती मजा आता भाई, इतनी मस्त कंडीशन में मजा, मतलब यार इंग्लैंड काउंटी अलग ही मजा है इंग्लिश काउंटी खेलने का। मालूम नहीं तुम्हारा क्या सीन है यार। कितने? दो तीन डंडे, दो डंडे बाहर। अल्वरेज भैया पिछले ओवर में क्या तुमने एज दिया था? क्या एज छोड़ा था हमारे कीपर ने? हैं, दो डंडे बाहर। क्या मस्त बॉल थी भाई, मजेदार शुरुआत कर दी क्या मैंने विकेट्स की। देखते हैं क्या भाई, wicket of the day 2.0 what. ये देखो भाई साहब क्या ही बॉल थी, नींद खुल गई, आ नहीं रही थी खुल गई नींद। अरे क्या हो रहा ब्रो, करो करो फ्लिक करो, लाइक करो तुम लोग चैट। हाँ अरे करो भाई, ड्राइव करो। अरे यार स्टंप बैट पैड सब मिस करके निकल गए गेंद। अरे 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 क्या लीव था भाई। भाई पहला स्पेल 5 ओवर 4 मेडन 4 रन 1 विकेट। अचानक से इनको पता नहीं क्या होगा, रन मार ही नहीं रहा और 2 विकेट और गिर गई सामने भाई। एच टैक और मुल्डर भाई 80 रन के अंदर तो भाई 85 रन के अंदर तो ले सकते हो यार 5 विकेट। प्लीज भाई लेट्स गो यार, मैं मेरे पूरे एफर्ट्स डालूंगा पहली बॉल पे। और यार करना ड्राइव कट पट, व्हाट इज दिस. अरे यार भाई कट कर दे यार एक बार। आवाज से आउट है क्या? बहुत ज्यादा हाइट है ब्रो। अरे लीव करता है यार। अबे Swing, अच्छा 44 दो यार, Swing कतई खत्म हो गई ब्रो। अरे भाई खेल ले। हाँ सही, कहाँ से जा रही पता चल रहा है तेरे को, एच स्टैक ले स्टैक का भाई। अरे भाई कतई Swing ना हो रही, अब तो जीतना मुश्किल लग रहा है। ओए नॉर्थहैम्पटनशायर वन बाय 69 रन्स, भाई सब ऑल आउट कर दिया। और मुझे बॉलिंग नहीं, चलो ठीक है जीत गई ना टीम। भाई ये मैच में हमने बनाया 107 रन पहले इनिंग में, उसके बाद मैं नहीं बताऊंगा क्या हुआ दूसरे इनिंग में, बट फिर हमने ली थी 2 विकेट। और ये इनिंग देखना नहीं चाहूंगा मैं। चलो ठीक है 116 रन गिन लेते हैं, 2 विकेट और अभी 1 विकेट, 116 रन और 3 विकेट। मैन ऑफ द मैच है ग्रेम वाइट। ठीक है जो भी है, चलते हैं आगे देखे क्या है। फाइटिंग बॉलिंग फील्डिंग बढ़ रहा है, बहुत बढ़िया। अभी भी फर्स्ट क्लास है, पहले देख लेते हैं फर्स्ट क्लास मैच बचे कितने हैं। एक ये है ना, एक अभी ये भी बचा है बस। ओए भाई इसके पास टी ट्वेंटी है क्या? नहीं ओके, ये भी फर्स्ट क्लास मैच ही है ना। इसके बाद ये भी फर्स्ट क्लास मैच है। भाई सारे नॉकआउट है तो फिर कैसे चलेगा, हम तो बीच में एक दो हारे भी थे। ये हैं सब वनडे या टी ट्वेंटी कुछ, तो मतलब अभी समझ लो एक आ, ये एक, ये दो, तीन, चार, चार फर्स्ट क्लास मैच बचे हैं। अब मैं उसमें है ना या तो ही कर सकता हूँ, यहाँ पे मैं एक बार सिमुलेट करके देख सकता हूँ मैच मेरा क्या परफॉर्मेंस करवाता है वो।
बाकी तो यार पता नहीं क्या कर सकते हैं। एक बार करके देखें ये मैच, एक बार स्पॉन्सरशिप ऑफर, ओके। अरे जैक चिप्स, क्या बात है, चिप्स चिप्स खाएंगे। इंजरी एंड फटीग चिप्स से सही होती है। ये ट्वेंटी परसेंट बूस्ट मिलेगा, ओके। चलो जैक चिप्स ले लेंगे, चिप्स हमारा स्पॉन्सर। एक बार ये मैं सिमुलेट करके देखते हैं, देखते हैं क्या होता है। Disable progress towards certain achievements for the season, do you, ठीक है भाई क्या ही फर्क पड़ता है, करना कोई नहीं, देखते हैं इसने क्या किया। तुम लोग बोल रहे थे स्किप करो, स्किप ऐसे होगा या तो फिर मैं ऑफ स्ट्रीम बैठ के खेल लूंगा, ऑफ रिकॉर्डिंग। तो इसमें देखो परफॉर्मेंस कैसी करा दी भाई मेरी, कुछ ना किया है मैंने। थर्टी टू रन्स और उसके बाद यहाँ थर्टी टू भी कितनी बॉल बनाया, थर्टी टू ऑफ थर्टी एट। चलो ठीक है, मैं ऐसे ही खेलता हूँ वैसे तो। और यहाँ पे भी मैंने विकेट नहीं ली होगी फिर से, बॉलिंग ही नहीं दी दूसरी, वो इंजर्ड इंजर्ड हो गया क्या? और चार रन भाई, थर्टी सिक्स रन बनवाया पूरे मैच में, बस इसीलिए नहीं करता मैं, समझ रहे हो तुम लोग। नेक्स्ट मैच इन फोर्टीन डेज। उई Western Master Sheffield Shield, if you want to sign on the dotted line, I can pass this back and we can. अबे यार मार्च शेफील्ड शील्ड अभी खेल के आए थे अपन, डिक्लाइन कर दूँ क्या? वैसे ही तुम लोग बोल रहे हो ये काउंटी और ये सब छोड़ो, इंटरनेशनल टेस्ट में ज़्यादा मज़ा आएगा। डिक्लाइन नहीं कर रहा मैं, हम खेल के आए ना मार्च शेफील्ड शील्ड, फिर से नहीं खेलनी। काउंटी का भी ऑफर नेक्स्ट टाइम मना कर दूंगा। तो चलो ये मैच है, थोड़ा बहुत खेल के आते हैं, क्योंकि यार वही फ़ायदा नहीं है। अभी एक दो तीन मैच है टोटल, और खेल लेंगे यार, मेरे को दिक्कत नहीं है। अबे फालतू में यार परफॉर्मेंस खराब हो रही और देर से होगा सिलेक्शन। देखो यहाँ पे तो कहीं आ ही नहीं रहा वैसे भी सिलेक्शन का, ये क्या सीन है भाई, कब आएगा यार? या तो सिलेक्शन डिफिकल्टी ईजी कर ले हम भी सबकी तरह, मतलब चलो ठीक है चलते हैं, नहीं हम नहीं करने वाले, शुरू कर रहा हूँ मैच। भाई हमारी है बॉलिंग और लाल लाल चेरी लेके हरी हरी पिच दिख रही है मुझे। उन्नीस मैच में सिक्सटी सेवन विकेट। मेरे को एक बार वो सिमुलेट करके दिखाना था, मैंने तुमको दिखा भी दिया भाई। ग्रीन पिच बॉलिंग करेंगे, चलो बहुत हो गया। अबे ये क्या ग्यारह ओवर में दो रन बनाए ना, इतनी हरी पिच खतरनाक है क्या? डालते भाई पहली बॉल, देखते हैं क्या पता हमको भी विकेटें मिल जाए। नाइसली वो भाई मजा आएगा इधर बॉलिंग करने में। डे नाइट टेस्ट है क्या ये? है नहीं, ग्यारह बजे इतना अंधेरा, लाइट जल रही है भाई, सही है। अबे क्या बीट हुआ, आउट नहीं हुआ लेकिन ठीक है, लेकिन मजा तो आ रहा है बॉलिंग करने में भाई। इतनी Overcast कंडीशन में बॉलिंग करने का अलग ही मजा है, वो भी हरी पिच भी है। अंपायर लस, हाँ क्या हो गया ब्रो, स्वाद आ गया क्या? कट करके चौका मारा, शर्म कर ले, इतनी रद्दी बॉल होगी, सोच ले अब चौका है भाई, कट करो। ओए ये क्या बॉल थी, हेलो भाई साहब, भाई यही बोल रहा था मैं, क्यों मैंने स्किप किया एक मैच भी यार। नाइस बोल्ड यार। और बाय the way तुम समझ ही गए होगे अभी कि मैं क्यों स्किप करने को मना कर रहा। देखा पिछले मैच में क्या परफॉर्मेंस थी, मतलब सिलेक्शन और लेट होगा बस मैं इसीलिए बोल भाई। लेकिन ये विकेट यार, क्या wicket of the day change हो रही है क्या भाई? इसको रियल टाइम में देखो यार। ओ नाइस यार, क्या विकेट मिली भाई, मजा ही आ गया। और सेलिब्रेशन वही भाई खतरनाक, कूद गए उछल के भाई, क्या विकेट थी ये। लेग स्टंप लेके गए, आउटसाइड ऑफ सिक्स स्टंप पे होगी शायद बॉल वहां से। है भैया बे ओ बाय मत बाय। अबे भाई इतनी Swing, खत्म हो जाएगा तुम्हारा करियर लग रहा है। चंदलर चंदलो, ओ हेलो और नाइसली, और ट्रेविस हेड आया सामने।
That line
और मैंने वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया का कॉन्ट्रैक्ट भी डिक्लाइन कर दी। ये डिसीजंस कैसे तुम लोग बताओ यार, अगर काउंटी का भी फिर से आता तो नहीं करूँ ना एक्सेप्ट, सब जगह एक एक बार खेल लिया तो ठीक है मेरे ख्याल से। और भाई क्या ही लीव की है।
Shape on the ball as they let it go.
और अबे इतनी Swing इन Swing क्यों नहीं होती है? अरे भाई लगाना बैट, नाइसली एक और भाई, बहुत बढ़िया।
Very
5 ओवर 3 मेडन 7 रन 1 विकेट भाई साहब, और अंधेरा होता हुआ 35 पे 3 भाई। मैंने विकेट लेना शुरू की, उन्होंने दूसरी ली थी, अब तीसरी भी ले ली, अब मैं लूंगा चौथी अपनी दूसरी। चलो लेट्स गो, बोल दिया भाई। It's not prediction, it's spoiler. इतना अंधेरा। अरे नीतीश राणा ने स्ट्रेटजी ऑफ what? Rana ji strategy, okay. ओ भाई नाइस लीव भाई, एक और बढ़िया लीव। अबे भाई चौका, अब लग रहा है बैट पे अच्छे से आई हो। ये पीछे कितना मस्त है, ओके बहुत अच्छा दिख रहा है यार ये भाई, खतरनाक।
Really solid shot.
ये कौन सा स्टेडियम है? ससेक्स क्रिकेट ग्राउंड कौन सा है भाई?
Raced away.
और भाई ये क्या सीम हुई है, और Swing सीम दोनों हो रहे लिए भाई। अरे ड्राइव भी कर दे बमटिए। अबे फ्लिक करके चौका मार दिया क्या? और ये क्या स्कोर है भाई? और नाइस लीव भाई, मेरे को लगा खेलने जा रहा है फिर लीव कर दी। कैच इट, अबे शॉर्ट लेग कर सकता था छोटे पैर भाई। 40 ओवर में 50 रन बनाए इनने और 3 विकेट अब तो, लेकिन बैट पे बहुत अच्छी जा रही है। और सेशन भी खत्म हुआ इसके साथ भाई साहब।
There at the moment.
2 घंटे से मैं यही खेल रहा हूँ बस, ठीक है। आज के एपिसोड में हमने कितने, 4 या 5 विकेट, अभी 1 विकेट ली है, उसके पहले एक ली थी 2, और उसके पहले 2, 4 विकेट और 10 रन बनाए। लेकिन ठीक है यार, 2 घंटे से खेल रहा हूँ, फिर मेरे को एडिट भी करनी है। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। ए, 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 ये कैसे वेदर में बॉलिंग दिया मेरे को फिर से। 9 ओवर 5 मिनट 22 रन, और अभी रन हो गए सही 188 7 विकेट पे। तो यहाँ से कंटिन्यू करेंगे नेक्स्ट एपिसोड में, और तब तक तुम लोग बता दो यार क्या है सिमुलेट वाला सीन। बाकी मैं नेक्स्ट एपिसोड में मेरा डिसीजन बताता हूँ यार, मैं कुछ सोच रहा हूँ, देखते हैं, तुम लोग बताओ क्या करना है। आज के लिए इतना ही। कैसा लगा एपिसोड बता देना यार। थोड़ा बॉलिंग फ्रेंडली था लेकिन ठीक है, मज़ा आया यार। हरी हरी पिच, Overcast कंडीशन, मज़ेदार प्ले एंड मिस, विकटें, अच्छी बॉलिंग, मज़ेदार। ठीक है चलो बाय बाय, मिलते हैं यार फिर। वो 188 भाई डिफेंड भी कर ली थी हमारी टीम ने लास्ट इनिंग में, 188 डिफेंड करते हुए 80 पे 1 थे वो, तब जाके हम जीत गए तब भी। तो हमने ये सब भी देखा, बहुत कुछ देखा यार। चलो ठीक है, बाय बाय।